प्रोजेक्टाइल। देखो प्रोजेक्टाइल एक टू डी मोशन है जिसमें तुमको पता है कि जो ग्राउंड है उसकी तरफ तुम्हारा ACCELERATION DUE TO GRAVITY लगेगा, जो धोनी का सिक्स होता है वो वाला चीज। अगर किसी चीज पार्टिकल को you speed से फेंकेंगे तो कुछ ऐसा मोशन करेगा, है ना। हम लोग ऊपर की तरफ फेंकते हैं तो ऊपर जाता है, फिर रिटर्न आ जाता है। इस बार क्या किया, किसी एंगल पे फेंक दिए हैं तो कुछ ऐसा करेगा जो हम लोग बॉल कैच के जो खेलते हैं वो वाला चीज, ठीक है ना। तो वो मोशन कुछ ऐसा, किसी भी चीज को फेंकेंगे ना तो कुछ ऐसा ही पाथ होता है, नहीं। प्रोजेक्टाइल के क्वेश्चन में डिटेल में नहीं जा रहे हैं, तुमको पता है कि प्रोजेक्टाइल हम लोग याद कर लेते हैं फॉर्मूला से, हम लोग फॉर्मूला से इस पर याद नहीं करेंगे। हम लोग क्या करेंगे बच्चों, प्रोजेक्टाइल का एकदम बेसिक चीज यूज करेंगे हमेशा। ये एक टू डी मोशन है, नहीं। जब टू डी मोशन है तो मैंने आपको बोला था कि इसको two different one D motion में कन्वर्ट कर दो। Two different one D motion में कन्वर्ट करने का मतलब क्या है बच्चों, कि एक्सिस ले लेना है। किधर लेना है, अपने हिसाब से, जिससे मेरा न्यूमेरिकली आसान हो, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले एक एक्सिस ले लेते हैं। हम लोग बच्चों एक एक्सिस ले लेते हैं, ठीक है। इधर एक एक्सिस लिए, इसको बोले एक्स एक्सिस है, इधर एक एक्सिस लिए, इसके परपेंडिकुलर दूसरा एक्सिस लिए, इसको बोले वाई एक्सिस है, ठीक है। जो भी तुम्हारा वेलोसिटी और एक्सेलरेशन एक वेक्टर क्वांटिटी है ना, तो उसको रिजॉल्व कर लो एक्स और वाई में। तो इसको, ये एक्सेलरेशन तो सिर्फ वाई में ही है, माइनस वाई में, और इसको अगर रिजॉल्व कर ले बच्चों तो इसको लिख सकते हैं ऐसा कुछ कि इधर तुम्हारा u cos theta है और इधर तुम्हारा u sin theta है। मैं आपको एकदम बेसिक बता रहा हूं ताकि आपका न्यूमेरिकल सॉल्व अक्सर हो। अब x और y का एक टेबल बना लो, ठीक है। जो भी वेलोसिटी है उसको लिख डालो। X direction में वेलोसिटी कितना है, u cos theta, और एक्सेलरेशन कितना है, जीरो इस केस में। और y direction में वेलोसिटी कितना है बच्चों, uy कितना है, u sin theta, और एक्सेलरेशन कितना है y direction में, माइनस जी। माइनस क्यों, क्योंकि y ऊपर पॉजिटिव लिया तो नीचे निगेटिव लिया। मैंने पूरा डिवाइड कर दिया one D motion. One D motion में जो साइन कन्वेंशन होता है उसको फॉलो करना है। अब अगर सिर्फ आप वन एक्स में देखोगे बच्चों तो एक्स में ये कैसा मोशन है, UNIFORM MOTION है, देख लो। और वाई में देखोगे तो ये कैसा मोशन है, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड है। ये वन डी UNIFORM MOTION है, हमको न्यूमेरिकल सॉल्व करने आता है इसका। ये one D uniformly accelerated motion है, हमको इसका भी न्यूमेरिकल सॉल्व करने आता है, नहीं। और जब हम लोग एक डायरेक्शन में बात करते हैं तो दूसरे से कोई मतलब नहीं होता है। तो अब बताओ TIME OF FLIGHT, तो क्या TIME OF FLIGHT मेरा एक्स के कारण होगा? नहीं, क्योंकि ये तो वन डी है, ये तो रुक ही नहीं जा रहा रहेगा, इसका जो स्पीड रहेगा पांच से फेंक दे तो पांच से जाता रहेगा, नहीं। तो सिर्फ वाई के कारण हो रहा है, जितने देर में ऊपर गया, ऊपर पहुंचने के बाद फिर नीचे आया, तो वाई में जो मोशन है हमको वही देखना है। तो TIME OF FLIGHT जो टर्म है मेरा, ये सिर्फ वाई पे डिपेंड कर रहा है। तो हम लोग लिखे कि इन वाई डायरेक्शन, जब हम लोग वाई का जैसे ही बात किए तो हम लोग एक्स को नहीं देखेंगे इस बार। बात समझ में आया?
यहाँ से यहाँ जाएगा तो अगर इसको जीरो कॉमा जीरो बोलेंगे तो इसको आर कॉमा जीरो बोल सकते हैं, रेंज बोलते हैं इस डायरेक्शन चीज को, जो आपको पता है। अब बताओ y का तुम्हारा कोऑर्डिनेट यहाँ भी जीरो यहाँ भी जीरो, तो नेट y का डिस्प्लेसमेंट कितना हो गया बच्चों, जीरो। बाकी चीज y का पता था, टाइम निकालना था, क्योंकि एक्सेलरेटेड मोशन है, uniform motion, uniformly accelerated motion है, तो हम लोग s is equal to U T plus half A T square use कर सकते हैं, कर लिए तो zero is equal to U sine theta into T minus half G T square, minus क्यों, ए को पुट किए तो यहाँ से टी नहीं आ जाएगा two U sine theta by G. तो क्या ये रटना है? नहीं, that is equal to two into velocity of Y U in, ये तुम्हारा शॉर्टकट है इसका, ऐसे time of flight is equal to two times of magnitude of velocity in y direction divided by magnitude of acceleration in y direction, ठीक है, जो कि आप लोग रट लिए, रटे हुए भी हो गए, कुछ लोग को याद भी होगा, बट हम लोग अगर इस मेथड से जाए तो दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। अब दूसरा बात करते हैं बच्चों, ये तो हो गया TIME OF FLIGHT. अगर हम लोग रेंज का बात करते हैं, ठीक है, रेंज का बात करते हैं आर, तो अगर आर का बात करें तो एक्स डायरेक्शन में वेलोसिटी कितना है, you cos theta, time कितना है टी, तो टी को अगर हम लोग पुट कर दे यहाँ पे तो आ जाएगा। जब एक्स का बात कर रहे हैं तो वाई से कोई मतलब नहीं है, ठीक है बच्चों। तीसरा जो बात होता है वो बात करते हैं हम लोग MAXIMUM HEIGHT का। ये तुम्हारा MAXIMUM HEIGHT है वर्टिकल ग्राउंड से। अच्छा बताओ हाइट जो है किस डायरेक्शन में है, वाई डायरेक्शन में। जब वाई का बात करें तो फिर एक्स से क्या मतलब है, तो एक्स को नहीं देखेंगे उस समय, सिर्फ वाई को देखेंगे। MAXIMUM HEIGHT का जो फंडा होता है वो ये होता है कि इसका वर्टिकल में वेलोसिटी क्या हो गया होगा इस समय में, जीरो, तभी ना और ऊपर नहीं जाएगा। तो अब इनिशियल से लेके यहाँ तक में मैं ये लगा सकता हूँ in y direction v square is equal to two A U square plus two S, किसमें, इन वाई डायरेक्शन, ठीक है। तो फाइनल वेलोसिटी क्या है, जीरो। इनिशियल क्या है बच्चों, you sine theta का whole square plus two, acceleration क्या है, माइनस जी इंटू एच। तो एच क्या हो गया, U square sine square theta by two G, ये यू है, ठीक है, जो कि हम लोग याद कर लेते हैं बच्चों। इसमें तो मुझे नहीं लग रहा कि कोई डाउट है, कोई डाउट है तो बताओ, ठीक है। चलो ये पूरा चीज जो मैंने तीन चीज निकाला है, MAXIMUM HEIGHT, TIME OF FLIGHT और रेंज, ठीक है, ये आप लोग याद कर चुके हो तो U square sine two theta by G आता है ना, U square sine two theta by G. मेरा कहना है कि इसको याद मत करो, जब भी बनाना तो इससे बनाना आपका प्रैक्टिस अच्छा होगा, ठीक है। अगर डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया जो कि आता नहीं है तब एक अलग बात है, तब आप याद करके उसको बना लो। अगर भूल गए, नहीं याद है डायरेक्ट क्वेश्चन में भी, तो आप तुरंत बना लोगे, बहुत लंबा नहीं है, ठीक है। इसी में बाबू आगे आता है ट्रेजेक्टाइल, अ, प्रोजेक्टाइल का इक्वेशन। प्रोजेक्टाइल का इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी क्या होता है, जो पाथ था ना, उसमें जो पाथ था उसमें एक्स और वाई का रिलेशन, देखो जो भी तुम्हारा पाथ है ना, इसमें जो प्रोजेक्टाइल गया है ऐसा कुछ, इसमें x और y का कुछ कोऑर्डिनेट होगा, इसको जीरो कॉमा जीरो मानेंगे तो इसका रिलेशन, तो किसी भी टाइम में हम लोग लिख सकते हैं y is equal to u, y is equal to u, पिछला वाला को हम हेल्प लेते हुए चल रहे हैं क्योंकि ये x को पहले लिखते हैं। x को क्या लिख सकते हैं, u cos theta into किसी भी जनरल टाइम t में t, इधर तुम्हारा u cos theta था ना, इधर तुम्हारा u sin theta था, याद करो, इधर तुम्हारा g था, ठीक है। और y coordinate को लिख सकते हैं, किसी भी जनरल y को लिख सकते हैं किसी टाइम t पे u sin theta into t minus half g t square, ना बच्चों, s is equal to u t plus half a t square, यही तुम्हारा y coordinate है, ये तुम्हारा x coordinate है, यहाँ से यहाँ तक x है, ठीक है। T यहाँ से निकाल के यहाँ पुट करेंगे तो रिलेशन आ जाएगा y और x में, जो कि होता है x tan theta minus, मेरे को याद नहीं रहता है, तुम ही लोग बता दो, u से u cut गया, ठीक है, tan theta हो जाएगा minus half g x square by u square cos square theta, अगर मैं गलत नहीं हूं तो सही है यह, ठीक है। ये तुम्हारा इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी होता है। इसमें से अगर हम लोग x tan theta common निकाल लें तो एक और फॉर्मेट आता है, y is equal to x tan theta into one minus x by r, जो कि मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, ठीक है। चलो मैं इसमें आपको दिखाता हूँ बच्चों कि हम लोग कैसे उसको डिराइव किए। देखो वही चीज है जो मैं बोला हूँ, वही सारा चीज लिखा हुआ है, ठीक है। हाँ, इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी देखो, relation between x and y at any time t, x लिया हुआ है, y लिया हुआ है बच्चों, y is equal to x tan theta minus g x square upon two u square cos square theta. यहाँ से मैंने x tan theta को कॉमन ले लिया और वहां से मैंने इस चीज को लिख दिया u square sine two theta. तुमको पता है u square sine two theta by g क्या होता है, रेंज होता है। किस केस में, इसी केस में। अब बच्चों इसमें अगर maximum range ground to ground projectile है, मैक्सिमम रेंज का बात करूं तो थीटा कितना होना चाहिए, 45 डिग्री, उसका वैल्यू कितना होना चाहिए, यू स्क्वायर बाई जी। एक और चीज था इसमें कि अगर रेंज मैक्सिमम नहीं होता है तो ऐसा दो वैल्यू थीटा का होता है for which we will get same range, है ना, थीटा वन थीटा टू जिसमें कि रेंज सेम आता है, and both the angle are complementary angle, मतलब theta one plus theta two equal to कितना होता है, 90 डिग्री होता है, ठीक है। आगे मैं बात करूं कि mo-, projectile motion on an inclined plane, देखो।
मैंने आपको बोला कि हमेशा PROJECTILE MOTION को क्या करना है, कोई भी चीज में हो हम लोग बेसिक लेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, एक्स और वाई एक्सिस लेंगे। मैंने यहाँ भी लिया, आप देखो, ठीक है। अब एक्स और वाई एक्सिस लेने के बाद मैंने बोला कि ये INCLINED PLANE है जिसका एंगल कितना है, अल्फा, और इसने थीटा पे फेंका है, ये थीटा पे फेंका है एट यू, ठीक है। तो इधर तुम्हारा you cos theta हो जाएगा, you sine theta हो जाएगा। फिर से बताओ ये जो पाथ होगा कुछ ऐसा, तो इसका TIME OF FLIGHT किस पे डिपेंड करेगा, क्या एक्स पे करेगा कि वाई पे करेगा? वाई पे बोल सकते हैं ना कि जहाँ था वाई का DISPLACEMENT ZERO हो जाएगा ना, तो फिर से निकालेंगे तो फिर से तुम्हारा आ जाएगा two u sine theta by g cos alpha. अच्छा, मैंने इस बार तुम्हारा एक्स और वाई में वेलोसिटी नहीं लिखा यहाँ पे, उसको आप चाहो तो लिख सकते हो। You x क्या हो जाएगा, you cos theta हो जाएगा, ये एक्स का लिख रहा हूँ, और वाई क्या हो जाएगा, यू वाई क्या हो जाएगा, you sine theta. अच्छा, एक्सेलरेशन का बात करूँ तो जी नीचे लग रहा है बच्चों, इसको रिजॉल्व करना पड़ेगा एक्स और वाई में। इधर करूँगा तो हो जाएगा जी साइन अल्फा और इधर करूँगा तो हो जाएगा g cos alpha, g sine alpha और जी कॉस अल्फा, एक्स और वाई, इधर एक्स में ये वाई में, नहीं तो एक्स में क्या हो जाएगा माइनस जी साइन अल्फा और वाई में क्या हो जाएगा acceleration minus g cos alpha. मैंने एक्सेलरेशन को डिवाइड किया है एक्स और वाई में, जो मैंने बोला था कि जो भी वेलोसिटी और एक्सेलरेशन होगा उसको एक्स और वाई में हम लोग, अ, रिजॉल्व कर देंगे, ठीक है बच्चों। तो TIME OF FLIGHT क्या हो गया, two u sine theta by g cos alpha. कैसे आया, TIME OF FLIGHT Y पे डिपेंड करता है, तो फिर से वही बात इन वाई डायरेक्शन, जब वाई को देखेंगे तो एक्स, तो एक्स को नहीं देखेंगे तो जीरो, एस, तो एस Y DISPLACEMENT ZERO हो गया, वाई पे जहाँ से चालू किया वहीं पे पहुँच गया, तो हो जाएगा u sine theta into t plus half minus g cos alpha into t square. यहाँ से हम लोग टी निकालेंगे तो बच्चों ये आएगा, जिसको फिर से शॉर्टकट में कुछ ऐसा लिख सकते हैं जो पहले भी लिखे थे, ठीक है। अगर हम लोग MAXIMUM HEIGHT का बात करें, अगर हम लोग MAXIMUM HEIGHT का बात करें बच्चों, तो देखो MAXIMUM HEIGHT हम लोग ग्राउंड से नहीं देख रहे हैं, प्रोजेक्टाइल से देख, INCLINED PLANE से देख रहे हैं। जैसे ये पाथ होगा ना, तो इस पाथ में INCLINED PLANE से होगा, इसलिए लिखे हैं maximum height of projectile with respect to INCLINED PLANE। फिर से वही बात है, वाई में वेलोसिटी जीरो करेंगे, इसको निकाल लेंगे, याद करने का कोई जरूरत नहीं है, जो मैंने बताया है उसी पे निकल जाएगा। मैंने आपको अभी भी बोला कि इसमें याद करने का कोई जरूरत नहीं है। हम लोग क्या करेंगे बच्चों कि देखो, इसमें याद करने का कोई जरूरत नहीं है। हम लोग क्या करेंगे ना कि तुम्हारा यहाँ से फेंका था ना, ये तुम्हारा अल्फा था ना, ऐसा कुछ गया तो MAXIMUM HEIGHT पे जो कि हम लोग यहाँ से निकाल रहे हैं MAXIMUM HEIGHT, हम लोग इसका VERTICAL VELOCITY को जीरो कर देंगे, ठीक है। ये हमारा एक्स था बच्चों, ये हमारा वाई था, नहीं, और सॉल्व करेंगे तो ये आएगा। रेंज, रेंज मेरा अलोंग द इंक्लाइन होता है बच्चों, तो फिर से एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा में लिखेंगे तो कुछ ऐसा आएगा जो कि हमको एकदम नहीं याद करना है, गलती से भी याद नहीं करना है। तो याद इसमें करना, अच्छा रेंज तो मेरा आ गया जो कि याद नहीं करना, न्यूमेरिकली सॉल्व करना है, लेकिन रेंज को मैक्सिमम मिनिमम कर सकते हैं। मेरा वेरिएबल क्या है, अल्फा मेरा कांस्टेंट है, जी कांस्टेंट है, यू कांस्टेंट है, तो वेरिएबल मेरा थीटा है। हम लोग मैक्सिमा मिनिमा पढ़े हैं मैथ्स में, मैक्सिमा एंड मिनिमा पढ़े हैं, कैसे निकालते हैं, जिस भी क्वांट-, जिस भी क्वांटिटी को मैक्सिमा करना होता है उसका वेरिएबल के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करते हैं। तो for maximum range d r by d theta equal to zero, ठीक है। और जैसे ही हम लोग डिफरेंशिएट करेंगे तो उससे मेरा थीटा का एक वैल्यू आएगा जिससे मेरा मैक्सिमम रेंज निकलेगा, ठीक है। जिसका मैक्सिमम रेंज का वैल्यू होता है, आप वहाँ पे याद करो, वहाँ पे होता था R max ground to ground वाले में यू स्क्वायर बाई जी, ठीक है, लेकिन यहाँ पे into one plus sine alpha where alpha is the angle of inclination, plus sign आएगा जब तुम्हारा अप द इंक्लाइन जाएगा, मतलब यहाँ से फेंक रहे हैं ऊपर की तरफ, पहाड़ पे नीचे पे नीचे में खड़ा होकर ऊपर की तरफ फेंक रहे हैं। और उसी तरह डाउन द इंक्लाइन भी केस होता है। सपोज करो कि हम लोग, ये तुम्हारा INCLINED PLANE है और यहाँ से बॉल को फेंक रहे हैं यू स्पीड से एट एन एंगल थीटा, ये तुम्हारा अल्फा है। तो इस केस में भी जो रेंज आएगा मैक्सिमम रेंज, उसको उसी तरह से सॉल्व करेंगे तो लेकिन उसमें जो वैल्यू आएगा that is u square by g into one minus sine alpha. तो शॉर्टकट में ये याद कर, ये याद करना पड़ेगा आपको ताकि बहुत सारा क्वेश्चन आसानी से बन जाता है। That is equal to u square by g into one plus minus sine alpha. अच्छा, यू स्क्वायर बाय जी जो था वो तो मेरा ग्राउंड टू ग्राउंड वाले में ही था, नीचे में one plus minus sine alpha where alpha is the angle of incline plane. Plus use करेंगे अप द इंक्लाइन में, माइनस यूज करेंगे डाउन द इंक्लाइन में। इसको याद ही कर लेना और कोई उपाय नहीं है इसका, ठीक है, क्योंकि आप एग्जाम में डिराइव नहीं कर पाओगे इतना लंबा, और इसके, इससे बहुत सारा अच्छा क्वेश्चन बहुत इजीली सॉल्व हो जाता है जो कि सोचते रह जाते हैं हम लोग दूसरे मेथड से, ठीक है। इसके अलावा भी प्रोजेक्टाइल होता है किसी मूविंग प्लेटफॉर्म से। तो मूविंग प्लेटफॉर्म से हम लोग फंडा जानते हैं कि जब किसी भी ऑब्जेक्ट को मूविंग प्लेटफॉर्म से हम लोग फेंकते हैं तो वो मूविंग प्लेटफॉर्म का वेलोसिटी एक्वायर करता है। Just after the ball is thrown it acquires the velocity of the moving platform also. Clear है? हमको नहीं लगता है कि इसमें कोई डाउट है या कि इसमें कोई पूछने वाली बात है। जब हम लोग ट्रेन से किसी चीज को फेंकते हैं तो वो ट्रेन का वेलोसिटी एक्वायर करेगा ही करेगा, है ना। वो हम लोग को नहीं दिखेगा क्योंकि हम लोग ट्रेन के अंदर बैठे हैं, जो बाहर में होगा उसको दिखेगा कि वो ट्रेन का वेलोसिटी एक्वायर करेगा।
जब हम लोग किसी मूविंग प्लेटफॉर्म मतलब एक पैरासूट ऊपर जा रहा है, उससे कुछ चीज को ड्रॉप करते हैं, छोड़ देते हैं, तो उस पैरासूट का वेलोसिटी को एक्वायर करता है। तो in this case just after the ball is thrown it acquires the velocity of the moving platform as if we observe from the stationary ground, ठीक है। और उसके बाद हम लोग बेसिक कॉन्सेप्ट जो होता है वो हम लोग प्रोजेक्टाइल का लगा सकते हैं। कैसे, देखो ये तुम्हारा मूविंग प्लेटफॉर्म है, दिख रहा है बच्चों, ये तुम्हारा मूविंग प्लेटफॉर्म है, ठीक है। ये तुम्हारा स्पीड u है, है ना। इस बंदे ने स्पीड u से वर्टिकल फेंका, तो जो ग्राउंड के फ्रेम में दिख रहा है मेरे को इस बॉल का, इस बॉल का हॉरिजॉन्टल स्पीड v हो जाएगा और वर्टिकल स्पीड u आ जाएगा, ठीक है। U तो था ही, u अपने रिस्पेक्ट में फेंका ना उसने, तो ग्राउंड से देखेंगे with respect to the ground तो इस बॉल का जो वेलोसिटी आएगा v और u आ जाएगा। ठीक उसी तरह अब प्रोजेक्टाइल होगा, ये प्रोजेक्टाइल होगा जैसा होता था। अगर यही बोले कि किसी एंगल पे फेंक दिए, किसी u स्पीड से फेंके at an angle theta to the horizontal, तो इस u को रिजॉल्व करेंगे u cos theta और u sin theta में, तो जो बॉल का वेलोसिटी होगा विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड वो क्या हो जाएगा, v plus u cos theta, और वर्टिकल क्या हो जाएगा, u sin theta। किसका v ऐड कर दिए, प्लेटफॉर्म का इसमें ऐड कर दिए, ठीक है। बाकी ये प्रोजेक्टाइल जैसे करते थे x और y में u लिख करके ये vx लिखेंगे, vy लिखेंगे, उसका प्रोजेक्टाइल करेंगे। अगर मान लो कि v आगे जा रहा है, u से पीछे फेंक दिया, तो इसको रिजॉल्व करेंगे बच्चों, तो इधर u cos theta ऊपर में u sin theta आएगा, तो जो नेट वेलोसिटी होगा v आगे राइट, u cos theta पीछे, तो नेट लिख सकते हैं v minus u cos theta और ऊपर लिख सकते हैं u sin theta, ठीक है। बाकी प्रोजेक्टाइल जैसा होता था वैसे ही इसको सॉल्व करेंगे, इसमें कोई खास बात नहीं है, ये सिर्फ क्वेश्चन को कंफ्यूज करने के लिए होता है बच्चों को, ठीक है। फिर देखो अगर मेरा दो प्रोजेक्टाइल होता है, बहुत बार हम लोग जानते हैं कि दो बॉल को फेंकते हैं और बोलते हैं कोलाइड कर रहा है, बहुत बार जेई में क्वेश्चन पूछ भी चुका है, है ना, NEET में भी बहुत बार पूछ चुका है ये चीज। तो एक बॉल इधर से फेंके, एक इधर से फेंके, एक का एंगल थीटा वन है, इसका एंगल थीटा टू है, इस पे भी नीचे जी लग रहा है, इस पे भी नीचे जी लग रहा है, दोनों के बीच का डिस्टेंस एल है। तो अब बताओ इसमें कॉन्सेप्ट क्या है ना कि अगर ये दोनों पार्टिकल एक दूसरे से कोलाइड कर रहा है, ठीक है, सपोज करो कि दो पार्टिकल है कोलाइड करेगा, अगर हम एक के नजर में जाके बैठ जाएं तो हमको दूसरा क्या लगेगा, डायरेक्टली मेरी तरफ आता हुआ दिखेगा हमको। कोलाइड करने का मतलब क्या है, टकराया, टकराएगा तभी ना जब मेरे पास आएगा। अगर हम एक कार में बैठे हैं, दूसरा कार आ रहा है, तो हमको दिखना चाहिए कार डायरेक्टली मेरी तरफ आ रहा है, तभी ना टकराएगा। अगर कहीं और जाने लगेगा तब तो कोलिजन होगा ही नहीं, ठीक है। तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट यही है कि जब भी ऐसा, ऐसा कभी होगा तो हम लोग एक के फ्रेम में जैसे ही जाएंगे, ए के फ्रेम में जैसे ही जाएंगे, बी के फ्रेम में जाए, किसी में जा सकते हैं। तो ए के फ्रेम में जाएंगे तो बी हमको लगेगा बी ए के लॉन्ग, बी से सीधा चला और ए की तरफ आके धक्का मार दिया वैसा।
ऐसा क्यों? कॉन्सेप्ट रिलेटिव मोशन का लगाएंगे क्योंकि दो पार्टिकल है, हम लोग को देखना थोड़ा मुश्किल होगा एक बार में। हम लोग रिलेटिव मोशन पढ़े हैं कि जब भी दो पार्टिकल होता है तो उसको आसान करने के लिए क्या करते हैं, एक के फ्रेम में जाकर के दूसरे का एनालिसिस करते हैं, ठीक है बच्चों। तो हम लोग ए के फ्रेम में गए, देखना हम लोग ए के फ्रेम में गए और ए का जो स्पीड था, ए का स्पीड क्या था इधर you cos theta one और ऊपर क्या था you sine theta one, ध्यान में रहेगा। तो हम लोग ए के स्पीड को इस पे लगा दिए, ठीक है। तो ए का स्पीड क्या था, you cos theta one, देखो ये है ए का स्पीड और ये रहा ए का स्पीड। देखो यहाँ पे बच्चों ये गलत लिखा हुआ, u one sine theta one होगा, ठीक है। ये है u one cos theta one, ये है u one sine theta one, ठीक है बच्चों। ये तुम्हारा किसका स्पीड था, ए का, ये लगा दिया, ए का स्पीड इधर था, ऐसा था, मैंने इसका अपोजिट लगाया जो रिलेटिव मोशन में होता है। और ये तुम्हारा बी का स्पीड है u two cos theta two और u two sine theta two, ठीक है। अब एक्सेलरेशन का बात करूं, ए का एक्सेलरेशन नीचे था जी, मैंने इसको काट करके इधर ऊपर लगा दिया जी, और इसका खुद का एक्सेलरेशन जी नीचे, तो बताइए ये दोनों कट गया, तो नेट एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, acceleration of B with respect to A क्या आ जाएगा, जीरो। जब जीरो आ गया तो ये यूनिफॉर्म यूनिफॉर्म मोशन हो गया, मतलब एक्सेलरेशन जीरो वाला। अब क्योंकि जमीन तोड़ नहीं सकता, ये बी को डायरेक्टली हिट करना है ए को नहीं, एक बी को डायरेक्टली हिट करना है इस डायरेक्शन में, तो पक्का है कि इसके अलावा किसी और डायरेक्शन में वेलोसिटी नहीं होगा, मतलब u one sine theta one is equal to u two sine theta two होगा, ठीक है बच्चों। ये वाला जो इक्वेशन है ये पक्का है कि यही होगा, क्योंकि वर्टिकली इसको मूव नहीं करना है, इसको कैसे मूव करना था, directly from B to A, मतलब हॉरिजेंटली नहीं। तो यहां से इसको बोल सकते हैं कि इसका नेट स्पीड जो होगा that is u one, that is u one cos theta one, that is u one cos theta one plus u two cos theta two, यही तुम्हारा नेट स्पीड हो जाएगा, है ना। और साथ ही साथ अब बच्चों अगर टाइम पूछा जाए, टाइम पूछा जाओ, टाइम पूछा जाए बच्चों, तो ये डिस्टेंस कितना है यहाँ से यहाँ का एल, और स्पीड कितना इतना है, तो टाइम क्या हो गया, डिस्टेंस बाय स्पीड, तो टाइम हो जाएगा बच्चों एल बाई, टाइम हो जाएगा बच्चों एल बाई जो स्पीड मैंने लिखा था u one cos theta one plus u two cos theta two, ठीक है। तो ये टाइम हो जाएगा उसको कोलाइड करने का।